आपको ना एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ देने वाली हूँ। बहुत अच्छे से आग जल चुकी है बांझ की लकड़ियों। आज हमारे घर में एक नया मेंबर्स आया है। क्या करूँ मैं इतने सारे अखरोटों का? हेलो मेरे यूट्यूब फैमिली, आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्ते। मेरा नाम है ashma negi, आप सभी का स्वागत है देवभूमि उत्तराखंड के इन खूबसूरत पहाड़ों से, मेरे गांव फाफन से। तो अभी मेरी भी हो चुकी है एक नए वीडियो की शुरुआत, और नई वीडियो की शुरुआत सुबह के आठ बजे से हो रही है। और अभी मैं जा रही हूँ गौशाला, तो रास्ते से ही वीडियो की शुरुआत कर रही हूँ। तो काफ़ी सारे लोग मेरे को बोलते हैं कि आप कहाँ से हो और आपके गांव का नाम क्या है। तो मैं रुद्रप्रयाग ज़िले से हूँ और मेरे गांव का नाम फापन है, जो कि ठीक सामने पे बहुत ही खूबसूरत नज़ारा दिख रहा है। लेकिन यहाँ धूप बहुत देर में निकलती है। अभी सुबह के आठ बज चुकी है और अभी तक धूप का तो कोई नामो निशान नहीं है। फिर अभी तो साढ़े नौ दस बजे तक यहाँ पे धूप निकलेगी, तब तक ना ठंड से बुरी हालत हो जाती है। जितनी ठंड हमारे गांव में होगी ना, उतनी ठंड तो कहीं भी नहीं है। यहाँ पे पाला भी बहुत ज़्यादा पड़ता है और सुबह धूप बहुत देर में निकलती है और शाम को ना तीन बजे को, ढाई तीन बजे ना धूप चली जाती है। बहुत ज़्यादा ठंडा है भाई फापन गाँव में। बाकी सब ठीक है, लेकिन ठंड के मौसम में ठंडा काफ़ी है। और जो ये जगह है ना, तो ये बहुत ही गजब की जगह है, क्योंकि यहाँ से जो नज़ारा हमारे गांव का इधर उधर का दिखता है ना, वाह क्या गजब का नज़ारा। और अभी तो सुबह का टाइम है। आजकल देखो यहाँ पे सारी की सारी खेती ना खाली हो रखी है, क्योंकि नीचे साइड जो है वहाँ पे गेहूँ बो रखे हैं, तो वहाँ हरी हरी फसल होने बैठ गई है। और ऊपर की साइड ना मंडवा बो रखा था, तो कुछ ही टाइम के बाद यहाँ पे ना धान की बुआई होगी, तो कुछ टाइम तक अब ये खेत बिल्कुल खाली रहेंगे। आज की वीडियो में ना मैं आपको ना एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ देने वाली हूँ, बहुत अच्छी है आप लोगों के लिए भी और मेरे लिए भी। गुड न्यूज़ क्या है वो मैं आपको गौशाला में जाने के बाद बताऊंगी। और आप लोग देख सकते हैं कि मैंने ना बिंदी भी नहीं लगाई है, बहुत बेकार लग रही हूँ ना, पर मैं जल्दबाजी में भूल गई हूँ यार, क्योंकि घर से जल्दबाजी में निकली हूँ तो उसके चक्कर में भूल गई। तो अभी मैं गौशाला में पहुंच चुकी हूं और अभी गौशाला में आने के बाद मैं आपको बताती हूं कि आज की गुड न्यूज़ क्या है। तो गुड न्यूज़ ये है कि आज हमारे घर में एक नया मेंबर्स आया है और नया मेंबर्स कौन है वो मैं आपको दिखाती हूँ। चलो लेके चलते हैं आपको गौशाला के अंदर। ये देखो, ये देखो, ये देखो, हमारी गाय माँ बन चुकी है और इसका हो रखा है छोटा सा बछड़ा। तो ये रहा छोटा बछड़ा, मैं इसको उजाले पे दिखाती हूँ। अभी अंधेरा है, यहाँ उधर चली गई है अंधेरे में, तो मैं इसे थोड़ा उजाला पे लेके आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, ये रहा नया मेहमान जो कि अभी अभी सुबह सुबह आया है। मतलब सुबह मैं घर से आई ना जब, तो जैसे ही मैंने दरवाज़ा खोला तो यहाँ पे देखा तो बछड़ा ना चारों तरफ गौशाला के चक्कर लगा रही थी। आप लोगों के लिए भी गुड न्यूज़ और मेरे लिए भी गुड न्यूज़।
ये रही छोटी, और ये ना लाल कलर की हो रखी है, और इसकी जो ये बड़ी दीदी है ना, ये भी लाल है, और ये भी लाल है। तो तो मैं सुबह आई ना, मैंने थोड़ा इसको दूध पिलाया, फिर मैं घर चली गई, और अब मैं फिर से दोबारा आई हूँ, इसको फिर से दोबारा मैं दूध पिलाऊँगी। और इसके लिए ना मैं गाय के लिए ना मैं गरम गरम खाना बनाऊँगी। जैसे होता है ना कि एक औरत जब माँ बनती है तो कहते हैं कि उसको सीधे ना कुछ गरम गरम चीज़ देनी चाहिए खाने के लिए, वो अच्छा रहता है सेहत के लिए। तो इसी तरह ना गाय भैंसों के लिए भी होता है कि गरम गरम ना उनके लिए पिंडा बनाना पड़ता है झंगोरे का। तो मैं ले आई हूँ झंगोरे का, जो आटा होता है ना झंगोरे का चक्की पे पीस के लाते हैं, ये देखो ये देखो। तो इसको लेके आई हूँ मैं घर से। तो यहीं पे मैं ना, मैंने बोला घर हमारा काफ़ी दूर है नीचे रोड पे, तो रोड से लाते लाते वो ठंडा भी हो जाएगा। और यहाँ पे मैंने गौशाला में लेके ही आई हूँ। और अब ना इसको मैं पहले क्या करूँगी, मैं गदेरे से पहले इस बर्तन पे पानी लेके आऊँगी। वैसे तो यहाँ पे पानी है, लेकिन ये कल का है तो ये बहुत ज़्यादा ठंडा हो रखा है, तो अभी मैं नया पानी लेके आऊँगी। और यहाँ पे ना मैं एक जगह पे चूल्हा लगा रही हूँ, यहीं पे चूल्हा लगाते हैं और आग जलाते हैं, क्योंकि हमारे पास लकड़ी भी यहाँ पे बहुत सारी पड़ी हैं। ये देखो इतनी सारी यहाँ पे लकड़ियाँ हैं। तो मैं सोच रही हूँ घर का, घर की आफत भी क्या करूँ, मैं गौशाला में ही बना लेती हूँ इसके लिए पिंडा। तो पहले मैं आग जलाती हूँ और पिंडा बनाती हूँ। पिंडा कैसे बनता है वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। फिर उसके बाद मुझे क्या करना है, गर्म पानी करना है, गाय को नहलाना है, धूप में निकालना है। तो अभी मैंने आग भी जला ली है और बहुत अच्छे से आग जल चुकी है बांज की लकड़ियों में। और मैंने चूल्हे में ना पीने को भी रख दिया है और इसमें मैंने झंगोरे को डाल दिया है। और इसको हमको बहुत देर तक पकाना है, जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता और ये बहुत गाढ़ा नहीं हो जाता तब तक हमको इसे अच्छे से पकाना है। और फिर उसके बाद ठंडा हो जाएगा तब देना है गाय को, गरम गरम नहीं देना है ज़्यादा। तो दोस्तों अभी हमारा झंगोरी का पिंडा देखो एकदम से उबलने लगा है। गढ़वाली में तो इसे पिंडा ही बोलते हैं, हिंदी में क्या बोलते हैं मेरे को मालूम नहीं है। बाकी ना अभी नहीं हुआ है ये, जब तक कि अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता तब तक इसे उबलते रहना है। फिर थोड़ी देर में निकालेंगे हम इसको नीचे। तो अभी मैं जा रही हूँ घास के लिए, उसके लिए मैं थोड़ा हरी घास लेके आऊँगी, क्योंकि इस टाइम पे हम उसको ना ज़्यादा कठोर घास और सूखी घास नहीं दे सकते हैं। तो उसके लिए मैं जा रही हूँ थोड़ा सा छंचरे के लिए। और अभी अभी सूर्यदेव ने भी दर्शन दे दिए हैं, बड़ी मुश्किल कर साढ़े नौ बजे का टाइम हो चुका है और अब जाके धूप निकली है। तो थोड़ा सा यहाँ पे धूप सेकने का मन कर रहा है, तो थोड़ा देर धूप में रहती हूँ।
तो अभी पौने ग्यारह बजे का टाइम हो चुका है और मैंने अभी ना घास लेके गौशाला में आके अपनी गाय को मैंने बाहर में निकाल के इसको गर्म पानी से नहला दिया है और इस छोटी सी बछिया को भी मैंने थोड़ा सा धूप में निकाल दिया है। ये देखो कैसे उछल रही है ना। सोच रही होगी कहाँ इतनी बड़ी दुनिया संसार में कहाँ आ गई मैं, उछल कूद कर रही है। देखो, पहले तो मिट्टी खाएगी उधर से। हेलो दोस्तों तो मैं आपसे अभी सीधे मिल रही हूँ शाम के साढ़े चार बजे का टाइम हो रहा है और शाम के टाइम पे मैं आपसे मिल रही हूँ और मैं आ रही हूँ अपने खेत में घास के लिए।
और इसको ना मैंने नहलाया है गर्म पानी से और थोड़ा सा इसे धूप में रखती हूँ, तब तक मैं अंदर का गोबर साफ़ कर लेती हूँ और अभी मुझे और इसकी ना देखो, इसकी पूंछ ना पता कब टूटी, जब ये बीमार हुई थी ना तब इसकी पूंछ टूट गई थी, तो ये अभी ना आधी पूंछ की हो चुकी है।
ठीक अपने गाँव के पीछे वाले खेतों में मैं आ रही हूँ, लेकिन घास के लिए मैं जा ही रही थी तो उससे पहले मुझे यहाँ पे कुछ चीज़ें दिख रही, दिख गई। बहुत सारी चीज़ें मैं आपको भी दिखाती हूँ। यहाँ पे मुझे ना बहुत ज़्यादा अखरोट दिख रहे हैं और यहाँ पे देख सकते हैं आपकी बहुत ज़्यादा बड़ा वाला अखरोट का पेड़ है और हमारे ही खेत हैं ये, तो हमारे खेतों में ये बहुत बड़ा अखरोट का पेड़ है। तो मैंने यहाँ पे बहुत सारे अखरोट इकट्ठे कर लिए हैं। ये देखो इतना अखरोट तो मैंने यहाँ पे इकट्ठे कर लिए, वो भी ना मैं कहीं ढूँढने नहीं निकली, रास्ते में ही मिले मेरे को। ये देखो, ये देखो भाई, यहाँ देखो, यहाँ देखो, वाह, यहाँ देखो, ये देखो, इनको भी मैं डाल दूंगी इसमें। लेकिन ये अखरोट ना, अखरोट भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो होते हैं काठी अखरोट और एक होते हैं दंत्या अखरोट बोलते हैं हमारे गढ़वाली में। तो दंत्या अखरोट होते हैं जो दांत में टूट जाते हैं, लेकिन ये काठी अखरोट हैं, इन्हें पत्थरों से फोड़ना पड़ेगा।
ये देखो ये क्या करूँ मैं इतने सारे अखरोटों का? अगर किसी को चाहिए हो तो मुझे कमेंट में बताना कि हमारे लिए भेज दो, ठीक है? क्योंकि मैं तो ज़्यादा अखरोट तो चलिए दोस्तों, आज की इस भी मैं लेके जा रही हूँ घर।
खाती नहीं हूँ फिर वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी।
किसी को अगर चाहिए हो तो बोल दो। पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मैं मिलती हूँ तो अभी मैंने ना इतने अखरोट इकट्ठे कर लिए हैं, बाकी अभी के लिए इतना काफ़ी है क्योंकि मैं बड़ा वाला।
आपसे अगली नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपना ख्याल रखें। जय देवभूमि उत्तराखंड।